सो हे गाइस वेलकम टू तो वीडियो और आज के इस वीडियो में हम लग बात करेंगे सौमी एमाइन नोट 10 लाइट के बारे में यहां फ्रेंड यह नया स्मार्टफोन होने वाला है स्वामी एमाइन नोट 10 प्रो का एक छोटा वर्ज है इस डिवाइस के कुछ स्पेसिफिक के बारे में निकल कर आया हैं इसके बारे में हम लोग वीडियो के आगे बात करने वाले हैं तो फ्रेंड सबसे पहले जानना आपके लिए जरूरी है कि इसके बरे डिवास को यानि कि साव्मी एमाइन नोट 10 पर लौन्श किया गया था और क्या इस्पेसिकेशन उस डिवा डिवाइस के बैक पेनल में आपको पेंटर रियर कैमरा का सपोर्ट मिलता है जो की 108 मेवा पिक्सल के साथ आता है साथ में डिवाइस में स्नाइब्रेगन 65 अब प्रोसेसर था तो वीने सोचे यह बहुत ज्यादा एक्सक्राइब 32 रुपाए के प्राइज में आम लोग इसे अफॉर्ड नहीं कर पाएंगे तो इसलिए स्मार्टफून पर वरक करना शुरू किया इसका नाम होने वाला है साथ मिम आपट जिसके बारे में हम लोग इ लगा देखनी को मिलेगा साथ में 13 ब्राइट उप्र सेंसर और 5 मिया प्रिक्सल चाम चैमरवा'd बाहर के Сब опас师 के साथ आने वाला है पहले वह लिए नोगों की नेखने को मिलेगा तो यह इसके खास features है Even guys, device में जो 64MP का main camera है इसे आप कहीं से भी एक normal camera मत समझना क्योंकि इस camera में Sony का latest sensor IMX682 का sensor देखने को मिलेगा जो कि अपने old version IMX686 से बहुत ही अच्छा performance प्रोफॉमेस प्रोफॉमेस कराता है यह device photography lovers के लिए बहुत ही अच्छा experience होने वाला है यहाँ पर बात करते हैं device के battery capability की तो device में battery के मामले में कहें भी कोई compromise नहीं किया गया है device में 5260 mAh का massive battery देखने को मिला है जो कि same Xiaomi Mi Note 10 Pro में देखने को मिला था और device 30W की fast charging के साथ आता है तो आप क्या सकते हैं एक पर चार्ज करने से यह पूरा एक दिन का battery backup प्रोवाइड करेगा जो कि device के लिए बहुत अच्छी बात है अब बात करते हैं device के performance को लेकर खे तो device में Snapdragon 765 का processor हो सकता है बट कई सारे reports में तो यह भी बताया गया है कि device में Mediatic का latest 5G processor इस प्रोसेटर के साथ डिवाइस आता है तो थोरे कम प्राइस पॉंट पर लांच हो सकता है बात करें device के operating system के बारे में तो आपके लिए यहां भी यह जानना बहुत जोड़े है कि सौमी अपने MIUI 12 पर वर्क कर रही है और अभी यह बेटा स्टेज में है सौमी MI Note 10 Lite भी अभी लांच नहीं होने वाला है तो जब सौमी MI Note 10 Lite लांच होगा तब तक हो सकता है MIUI 12 के साथ यह device लांच हो जाए बात करें इस device के launch date and pricing की तो recently हमने देखा है Chinese में जो भी phone लांच हुआ है वो सारे online event में लांच हुए है आफलाइन कोई भी लांच नहीं हुआ है एन इंडिया लांच डेट की बात है तो due to Corona वारे सट डाउन यह आने वाले टैम में लांच हो सकता है बट अभी तो लांच नहीं होगा तो इसके price के वारे में भी कोई officially confirmation नहीं है तो देखते हैं क्या कुछ नए अपडेट आता है कोई भी नए अपडेट आएगा ना तो मैं आपको अपने चैनल पर दे दूँगा वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक सेर कमेंट करना और ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो पाने के लिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लेना